नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Education key86 में। रुख करते हैं बिहार की तरफ। बिहार दरोगा मुख्य परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उन सभी अभ्यर्थियों के लिए लगातार हम अपने चैनल के माध्यम से अपडेट दे रहे हैं, चाहे वो YT EDUCATION हो या Education key86 हो, दोनों ही चैनल पे सारे अपडेट आपको दे दिए जाते हैं। अभी आपका Admit card डाउनलोड करने का लिंक एक्टिवेट हो चुका है 10 बजे से। मैंने कल ही एक वीडियो बना के आपको भेजा भी था। तो आपको क्या करना है, अपना Admit card डाउनलोड कर लेना है। कैसे करना है ये मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। लेकिन बहुत सारे छात्रों का सवाल आ रहा था कि क्या भैया बदलाव होंगे एग्जाम तिथि में, तो बिल्कुल नहीं हुआ है एग्जाम तिथि में कोई बदलाव। 11 अक्टूबर मतलब 11 अक्टूबर को एग्जाम होगा। 14 अक्टूबर का डेट दे दिया गया है ड्राइवर के पोस्ट के लिए, वो भी वीडियो कल बना के आपको डाला था YT EDUCATION पे, आप लोगों ने नहीं देखा है। जो लोग आवेदन किए हैं वो लोग देख लीजिएगा भाई, एक बार शेयर कर दीजिएगा वो लोग भी। और चलिए मैं आपको इसका Admit card डाउनलोड करके दिखला देता हूँ। और दूसरी चीज़ है, जो भी छात्र हमारे चैनल पर नए हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बेल आइकन भी दबा लेंगे। जी हाँ, अभी थोड़ी देर पहले मैंने अमीन की एक नई vacancy आई हुई है अमीन के लिए, कहां पर, तो ये पर्यावरण वन और जलवायु विभाग की तरफ से भर्ती निकाली गई है। तो इस वीडियो को अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो देखिए, इसका भी यूट्यूब ने नोटिफिकेशन आप लोगों तक नहीं भेजा है, तो देख लीजिएगा इसको। और इसका पीडीएफ भी आपको दे दिया मैंने टेलीग्राम पे, तो उसको भी पढ़ लीजिएगा अच्छे से। चलिए दोस्तों, आपको लेकर चलते हैं इसकी अपडेट पे और हम लेकर चलेंगे आपको बीपीएसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पे। यहाँ पे देख सकते हैं, आते ही पहला ही लिंक एक्टिवेट किया गया है डाउनलोड करने के लिए। तो मैं एक छात्रा का यहाँ पर Admit card डाउनलोड करके आपको दिखलाना चाहता हूँ। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको इस पेज पे ले आएगा जहाँ पे आप अपना Admit card डाउनलोड कर सकेंगे। तो download mains admit card यहाँ पे लिंक दे दिया गया है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे ये आपको उस पेज पे ले जाएगा जहां से आप अपना रजिस्ट्रेशन आईडी या फिर अगर याद नहीं है तो मोबाइल नंबर भी डालिए और डेट ऑफ बर्थ डालिए। जो मोबाइल नंबर आपने डाला था रजिस्ट्रेशन करते समय वही डालिएगा, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। Then आपको ये जो कैप्चा दिया गया है इस कैप्चे को यहाँ डालेंगे और सबमिट कर देंगे। सबमिट जैसे ही करेंगे आपको यहाँ पे क्या मिल जाएगा, आपका Admit card. तो चलिए मैं उन छात्रा का यहाँ पर रजिस्ट्रेशन आईडी डालता हूँ और उनका डेट ऑफ बर्थ और कैप्चा। तो ये उनका Admit card यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है, देख सकते हैं आप लोग। और चूंकि ये छात्रा हैं तो इनको अपना होम डिस्ट्रिक्ट ही सेंटर दिया गया है। आप लोगों का कहाँ गया है सेंटर, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। ये रोहतास जिला से रहने वाली हैं तो रोहतास जिले में ही इनका सेंटर दिया गया है सासाराम में। अब यहाँ पे इनका जो डेट ऑफ एग्जामिनेशन है वो पहला शिफ्ट है आपको 8:30 बजे का रिपोर्टिंग टाइम, ठीक है। और ये सुबह 10 बजे से लेकर 12 बजे तक का एग्जाम होगा आपका। 2 घंटे का ये पेपर है कंप्लीट। हिंदी में पास करना बिल्कुल ज़रूरी है, क्योंकि अगर 60 नंबर नहीं आया, 200 नंबर में 60 नंबर अगर लेकर नहीं आए जो भी छात्र या छात्रा हो, तो आपको जो है ये पेपर देने का कोई मतलब नहीं रह जाएगा। वैसे देने का मौका मिलेगा लेकिन कोई मतलब नहीं रह जाएगा।
जी हाँ, सेकेंड शिफ्ट आपका शुरू होगा। रिपोर्टिंग टाइम एक बजे से है, वहीं पे आपको एग्जाम होगा उसी सेंटर पे ढाई बजे से लेकर साढ़े चार बजे तक का ये आपका एग्जाम होगा। तो ये जो है सेकेंड पाली का, लेकिन यही मेन पड़ाव है जो यहाँ पे आपको क्लियर करना है साठ नंबर आपका, ठीक है। और मैं हर वीडियो में आपको बता भी रहा हूँ, जो भी वाई टी एजुकेशन पे हमारे साथ जुड़े हुए हैं तैयारी में, सुबह दस बजे आपको वीडियो दिया जा रहा है। आज का वीडियो थोड़ा सा इंटरनेट और जो लैपटॉप की प्रॉब्लम, टेक्निकल इश्यूज़ के चलते यहाँ पे नहीं हो पाया है, उसको मैं अभी थोड़ी देर के बाद क्लास को एक्टिव करूँगा, वहाँ पे उस क्लास को अभी आप लोग देख सकते हैं। तो कुछ निर्देश दिए गए हैं, निर्देश नीचे आप लोग पढ़ लीजिएगा ये सारे, ठीक है। अपना मास्क, सैनिटाइजर सब कुछ लेके जाना है, सोशल डिस्टेंसिंग का ये वो जो भी दिया गया है, ये बातें हैं सिर्फ कहने के लिए, कोई कोई फॉलो नहीं किया जा रहा है ऐसा, ठीक है। कहीं भी एग्ज़ाम सेंटर पे अभी आप लोग बिहार एस टी ई टी का एग्ज़ाम दिए होंगे, अगर जो छात्र है वो जानते होंगे कि किस तरह से सोशल डिस्टेंसिंग यहाँ पे किया गया है। तो ये कोई मतलब नहीं है, लेकिन फिर भी आप लोग अपनी तरफ से सचेत होकर जाइएगा, मास्क वगैरह लगाकर, सैनिटाइजर लगाकर, ठीक है, और लेकर जाइएगा। मोबाइल फ़ोन वगैरह साथ में नहीं ले जाना है अपने को, और ये जो भी लेकर जाएंगे तो वहाँ जमा करना पड़ेगा। और प्रवेश पत्र जो है आपको Admit card निकाल कर साथ में एक अपना पहचान पत्र लेकर जाना होगा, जैसे कि वोटर कार्ड या फिर आपका आधार कार्ड हो गया या पैन कार्ड हो गया या पासबुक हो गया, ऐसा कुछ कोई भी लेकर जाइएगा जिससे कि आपकी पहचान हो सके। दूसरी चीज़ें है प्रवेश पत्र जो है दोस्तों, बिना परीक्षा भवन में प्रवेश करने की अनुमति नहीं मिलेगी। परीक्षा के रिपोर्टिंग टाइम के बाद अगर जाते हैं तो आपको अनुमति नहीं दी जाएगी। ये सारी डिटेल यहाँ पे प्रारूप में लिखी गई हैं। तो ये छोटा सा अपडेट था जो कि मैंने आप तक शेयर किए हैं, ठीक है। फिर भी अगर आप लोगों को कोई डाउट होता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लीजिएगा। अच्छा, एक चीज़ और बता दें कि यहाँ पे अगर आप लोग अपनी जगह पे किसी सेटर को बिठा रहे हैं तो थोड़ा सा सावधान रहिएगा, क्योंकि अगर आप लोग पकड़े गए, जी हाँ, जो छात्र ऐसा धोखाधड़ी कदाचार करता हुआ पकड़ा गया तो उसके लिए आईपीसी की धारा 419, 468, 471 ये सारी धाराएं हैं जो कि उनके ऊपर लागू की जाएगी और ये दंडनीय है। सात साल का जेल होगा और गिरफ्तारी भी होगी। जी हाँ, साथ ही साथ परीक्षा में किसी प्रकार का कदाचार करते हुए पकड़े गए और दोषी पाए गए तो आपको यह अधिनियम 1981 के तहत जी हाँ यहाँ पे उचित कार्रवाई भी आपके ऊपर की जाएगी। मतलब कि चोरी करते हुए एक दूसरे से वो मत कीजिएगा। तो देखिए, दरोगा बनने जा रहे हैं, खुद में कॉन्फिडेंस रखिए, ठीक है, कितना स्कोर आप कर सकते हैं और दूसरों को देखकर नर्वस नहीं होना है कि कौन कैसा है, कितनी तैयारी है उसकी, ये नर्वस नहीं होना है। अपना जो है काबिलियत खुद बताइए वहाँ पे एग्ज़ाम देकर कि कितना स्कोर आप लोग कर पा रहे हैं। तो ये एक छोटा सा वीडियो मैंने आपको बना के बताया है ताकि आप लोग भी अपना जाके Admit card वगैरह डाउनलोड कर सके, और कोई भी डाउनलोड डाउट होता है आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का।